मानिय अजैक्ष जी अजैक्ष जी विश्वास मत पर जो चर्चा आज पुधान मंत्री जी के बहुत संचित भाशन से शुरू हुई वो मेरे वरिष्ट साथी आजन में जस्वन सिंग जी के धरदार तरकों से आगे बढ़ती हुई विभिन आयाओं मों को छूती हुई मुश्टर पहुची है मैं विश्वास मत का विरोध करने के लिए खड़ी हुई हर वक्ता ने चर्चा के शुरुवात जनादेश की व्याक्षा करते हुए की दो परसपर विरोधी व्याक्षा है इस सदन में जनादेश की रखी गए हुई सत्ता पक्ष का कहना है कि ये जनादेश गठ़बंदन की सरकार के लिए था कोईलिशन के लिए था मेरे और से प्रत्पश्म पूछा गया है कि क्या ये जनादेश कॉंग्रेस के साथ कोईलिशन के लिए था ये प्रश्म अधिकत अनुक्तर है मैं उम्मित करूँगी कि कल पधाल मंतरी जवाब देते हुए अपनी बात इससे शुरू करें कि क्या ये जनादेश कॉंग्रेस के साथ कोईलिशन के लिए था जो इस सदन में उपस्थित हो रहा है उसकी अंदेखी आप नहीं कर सकते आज से पहले इस सदन में एक दल की सरकार होती थी और बिखरा हुआ विपक्ष होता था लेकिन आज बिखरी हुई सरकार है और एक जुट विपक्ष है क्या ये घृष्ष अपने आप में जना देश की अवहेलना की खुली कहानी नहीं कह रहा लेकिन अध्यक्ष जी ये इतिहास में पहली बार नहीं हुआ जबकि राज का सही अधिकारी अपने राज्या अधिकार से वंचित कर दिया गया त्रेता में यही घटना गाम के साथ गेती थी राज किलत करते करते बनवास दे दिया गया त्रेता में यही घटना धर्मराज विद्ष्टर के साथ गेती थी जब धूर्ट शक्णी के दूर्ष्ट चालों ने राज्य के अधिकारी को राज्य से बाहर कर दिया था अध्यक्ष्टी यदि एक मंधरा और एक शक्णी राम और विद्ष्टर जैसे महापुर्शों को सत्ता से बाहर कर सकते हैं तो हमारे खिलाब को कितने मंधराओं और कितने शक्णी करते हैं हम राज्य में बने कैसे रह सकते हैं अध्यक्ष्टी शायद राम राज्य और सुराज्य के नियत यहीं नहीं है अध्यक्ष्टी अध्यक्ष्टी शायद नियती ही यह है कि वो एक बड़े ज्टके के बाद मिलता है और इसलिए मैं पूरे विश्वाश से कहना चाहती हूँ पूरे विश्वाश से कहना चाहती हूँ कि जिस दिन 28 तारीक की गोपहर को मेरे हदर्य ये नेता अतर भिहारी वाजपही ने इस सदन में रानमंत्री पत्स से अपने त्याद पत्र की घोशना की थी हिंदुस्तान में उस दिन हाल राज्य की भून का तया दो हिंदुस्तान में उस दिन सुराज की नियू पर गए थी पूर्दर्शन के सामने जीवन्त पसारण देखने वाला हिंदुस्तान का मतदाता उनके अध्यादपत्र की घोशना के साथ करहा उठाथा यह अन्याय हुआ है लेकिन अध्यक्ष जी अन्याय कभी यह स्वीकार नहीं करता कि वो अन्याय कर रहा है अन्याय को अपने स्वार्थ को सिध्धान्त का बाना पहिना कर इस तरह प्रस्थूद करता है जैसे सबसे बड़ा न्याय कर रहा है और यही सदर में घटा धर्म निर्पेक्षता का बाना पहिनकर हम पर सांप्रदाइक्ता का आरोप लगाकर यह तमाम लोग एक साथ हो गए एक जित हो गए कहते हमें लेता है उस समय धर्म निर्पेक्षता बाना सांप्रदाइक्ता पर राष्ट्रिय बहिस होनी चाहिए हम चहते हैं कि इस देश के संविधान निर्माताव ने धर्म निर्पेक्षता की क्या तलपना की थी पर इस देश के शासकों ने उसे किस पर रूप में ढाल दिया इस पर राश्ट्रिय बहिस होनी चाहिए अब दक्ष जी हम सांप्रणाइक हैं हाँ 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 हम साफ़ दाइख है क्योंकि हम वंदे मातन गाने की वकालत करते ही हम साफ़ दाइख है क्योंकि हम राश्टिय गज के संभाल के लिए लगते हैं हम साफ़ दाइख है क्योंकि हम धारा तीन सो सपर को समाब करने की माइन करते हैं हम साफ है हम सांपडाइख है टौकिव हिंदुस्तान में दोण चिर्टे वंचे आ वदम कारे II की पतागै है हाः अधजिक हिंसांपडाइख है . किव फे संवन्रामरी संवतार भदाने के बास करें हम सांपडाइख है किच दीद क्योंकि हम काश्कीरी सालमार्टियों के घर्द को जबान देने का प्रणा है अगज़ी यह सब्रा है यह धर्मने बेच हो दिल्ले की सब्सक्राइब पर फिर हमाद सिखों का टक्तिया देखों अगज़ी आपको साक्षी है कि क्या लबते इन्हीं हुं मुझको मंदी जाने से रोका गया अरुष नहें क हंहागगा तो में तो पर बार पर शाख एला अरुवोत क्यों संसक्तों पहें? क्यों सहती जा एझा हम पहें जा? आ क्यों, एपल एख सश제 हम आ लीहित जे एप Мारहiste tablet in SAR मैं जा झानां को एंड़ रमारी में में, का शिला लियास एक हरिजन से कर वाया है अध्यक्ष जी मैं कह रही थी यह सेकुलर हैं यह कॉंग्रेस जन्ट दिल्ली की सड़कों पर 3,000 सिक्षों का क्याम करने वाले यह कॉंग्रेसमें सेकुलर हैं और आप यहार के साथ चीह हैं अध्यक्ष जी मुस्लिम और यहादर के तोड़ वाइच्वार में लाइटी वाइटी करने वाले यह जलता दलवाई उससेक्ष जाएं सवापधी जी मैं नहीं जानता कि सदन कितने अधट्श बात सुन सकें मैं नहीं जानता किस रोश में मैं आप से रोश को मैंने देखा है कि अध्यक्ष जी बोल नहीं है उनकी बात को सुनना चाहिए और जिनको उत्तर देना हो उनको उत्तर देना चाहिए अध्यक्ष जी अपने वोच बैंक को खुश करने के लिए निर्दोष राम भत्तों पर गोलियों से घुनने वाले यह सपा वाले सेकुलर चकमा शरार्तियों को भगाने वाले और घुस्पईटियों को बसाने के वकालत करने वाले यह 25 सेकुलर सच्चाई तो यह है अध्यक्ष जी कि हम सच्चाई तो यह है अध्यक्ष जी कि चुकि हम अपने हिंडू होने पर शाम भाहिसूस नहीं करते हैं इसलिए हम कामिनल हैं इसलिए हम सामतबाई हैं और इस देश में जब तक आप अपने हिंडू होने पर शर्मिन नगी महसूस नहीं करते हैं आपको इन तथा कतित बुद्धी जीवियों से सेखलो होने का सेटिफिकेट नहीं मिल सकता है अध्यक्ष जी सेखलर्जम के हमारी परिभाशा यह है एक हिंडू अच्छा हिंडू हो एक मुसल्मान अच्छा मुसल्मान एक सिख अच्छा सिख हो एक इसाई अच्छा इसाई और सब अपने अपने पंथों का अनुसरन करते हुए एक दूसरे के धर्मों का आदर करें यह हमारी परिभाशा है लेकिन बेना साक्क्लर्णm हिंदू को गाली देने से शुरू होता है और अगर आप उस गाली देने के कार्कम में शर्तथ नहीं करतें तो आप सेविर हो सहोई नहीं सकते हिंदु तो शब्द के हमसे मायने पूछे जाते थे लेकिन पिछले विश्वास मत पर चर्चा सुनते सुनते मेरी आखें दबदबा गई जब इस सदन में भारती अता शब्द पर भी प्रश्विश्विचे नहीं लगा है आज से पहले तो पहिते थे इंडियन नेस इंडियन निश्टनलिटी की बात कर सकते हो लेकिन इसी सदन में चर्चा के दोरां कहा गया मैं तो बहुत कद्र करती हूं मुरा सुनी महरंदी के लेकिन उन्होंने कहा विए डिफरेंट आप कौन सी संस्कृति की बात करना है भारत भारतिय भारतियता क्या होती है मुझे था शायद इनमें से कोई बोलेगा एक उमीद चंदशेखर जी से जरूर थी पता नहीं क्यूं कौर्वों की सभा के भी शुपिताले की तरह आप अध्यक जी मैं अपने मित्र मुरासली मारंजी से बहुत अदब से ये कहना चाहूंगी भारतियता के माने कहीं पूछने जाने की जरूरत नहीं है अरे भारतियता कार्थ यही है कि भंगडे से भरतनात्यम तक सारे निर्थ्य भारत वर्ष के निर्थ्य है भारतियता के मान कि अमरनाद से लेकर रामिश्वरं पर सारे तीर्थ भारत определित तीर्षे त्यक्सिक्त चाहिए है कि शिवका भक्त अमरनाथ का जल लेकर रामिश्वरम के पर पखाडता है यह एक संस्कुति का कारण हुआ है कि पश्टिम बंगार में जन्में हुए एंसी चेकरजी अपने बेचे का नाम सोमाथ रखते है यही है एक संस्कुति यही है एक संस्कुति मुझे संस्कुति का उधार और कहीं शब्द कोशों में देखने की ज़रूद पही है वो इस सदन में परिदक्ठित हो लेकिन अध्यक जी सवाल यह है कि यह किसी सामप्रदाइक के नाम पर इकठे नहीं हुए है यह भी एक ओड़ा हुआ बाना है यह इकठे हुए है अपने गुनाहों के कारा है यह इकठे हुए है एक दूसरे को बक्ष देने की सौदेबाजी के कारा है जहां यह अपने अपरादों के बेपरदा होने के भाई से इकठे हुए है अध्यक्ष जी ये सांप पुर्दाइटा के लाप पर हुई हुई सांजोदारी नहीं है अध्यक्ष जी ये चारा कांगो हवाला कांग की सांजोदारी है अध्यक्ष जी इशारा समझना चाहिए मैं किस की सांजोदारी की तरफ जिक्ता रहा है कि संगर अध्क 6 मिन ने एक श्क पर Auf संते पैंगिन केरियों कैसिस के बारे मिनेव rich हुई लेकिन पूरे तर्द में से बोफर्स गायब है सेंट के किस गायब है जे अक घायब है सुगर सपंदरway गायब है प्यास्यू डिस इंवेस्मेंट स्कैम गायब है जिनका धिंडोरा पीट के चुनाव में गए थे नर्सिंग राव है पिटोम अफ्करप्शन की चार्जशीट निकालकर चुनाव में गए थे आज उसके उपर एक शब्द भी नहीं और यूरिया स्कैम के ऊपर कहते कोई बचेगा नहीं केवल मुक्टे मारकर कह देने से यह मिल होगा आज जी आज लिए क्या बुलता है यह देखने वाला है और आज भी यह स्कैम में अफ्कर पकड़े गा है लेकिन दोनों के रिष्टदार दोनों के रिष्टदार भी मिल पकड़े गए पांच दिन का सु है अज द़ी है कि यह सद्धेरि कुम माथ करने के सिद्धांत के नाम पर अजी जी में कशार कैसे असाकर चलेगी आज यहां कहा जाता है सप्सार केंस दोना है मेरे नेपा ने तो नहीं कहा बयान तो पहला विजुपटनायक काया पहला बयान दिस गमन पुरियोट लास्ट किस घतक के हो बच्पा के बुदे भुता ने अचारी का बयान आया रहो यह तो पूर अचारी का बयान आया इखक जो मुझे तरफ टरने की क्या जरू होता है पहली स्टेक पर छपी उसका जिक्र में ने कर दिया बिनाय लिलों ने किया इसका जिक्राइब नोचीज रिकार्ट पर आ जाए इना जिक्राइब नर्सिंग में अगुके हवाले से कहा गया कि चुनाव के लिए साथ मेने से एक साल के बीच में तयार होना चाहिए ये बैयां भजपा की तरफ से तुम नहीं आया इतने एंतर विरोधों के साथ जो सरकार चल रही है क्या सांजे नारान रत्तिवारी और मुलाहिम से लियादव में ने कूछना चाहती है क्या सांजे आगर ये बीचु पत्नायक जी क्या सांजे आगर ये बीचु पत्नायक जी आपने और जेबी मत्नायक में क्या सांज है राम लखन सिंग यादव लालू यादव मैं क्या सांज है ममता बैनर जी और सोमनाथ चेटर जी मैं पूछना चाहती चाहती उत्तरा खंदी महिलाओं के सम्मान का सौधा करके नार अर्गत किवारी मुलाहिम सिंग की बदल में क्यों बैची है लगी नार के हितों के अंदेखी करके करना मिधी ने देवे गावरा तुम्री का क्यों स्विगार किया अपने घावों की पीरा घुल करके आप सौमनाथ जी के साथ मकदान पेसे कर रही है ममता जी आपको बोलना है इसलिए ड्वांस नोटिस देने की कोई जरूरत नहीं है उनको बोल लेने की जिए ठीक है आपका नाम आपकी पार्टी से आएगा तो बोल लिजे नाम क्यों नहीं है मुझे वो ग्रिश्ट मुझे वो ग्रिश्ट जस्ता पस याद दे मेरी आँखों में बसा हुआ है मैं राजिसवाओ की दर्शत दिंगा में बैठी थी इसी सदन में नसिम राओ जी की सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पर मतदान हो रहा था मैं वहां से बैठी देख रही थी एक विल चेर के ऊपर ममता जी को लाया गया था यहीं बैठी थी वो चोटों से आए बुखर के कारण काप रही थी बराबर में बैठी दो सांसद महिलाओं में उन्हें लाल कंबल उड़या वहां बैठी हुई मैं उस समय कम्मिनिस्टों के हिंसक प्रवर्टी को कोस रही थी मुझे मालूम है ममता जी के विरोध के स्वर बहुत मुखर होते हैं लेकिन हम उनके विरोध के अधिकार को मानिता देते हैं हम उनके विरोध के अधिकार को स्विक्र भी देते हैं हम उनके आवाज को गैट करने के लिए उन पर हमला नहीं करते हैं इसलिए पूछना चाहत अधड़ जी मैं जिक्र कर रही थी कि केमल घिक्तियों में अंकर विरोग नहीं है जो कारकमों में अंकर विरोग जलगता है वह तो माशालला जब इनका प्रोग्राम आया मैंने उसको आदि से अंक तक पढ़ा एक बार मुझे लगा कि कुछ गलत पढ़ा गया ये हो नहीं सकता मैंने उसको दुबारा कर रहा और पढ़ने के कुरत बाद मेरे मुझे निकला वहाँ भारफ के कम्यूनिस्ट साथियों तुमने लोनिन से ये सिल तक का सफर एकी सब्का में पूरा कर लिया कि अध्यक जी कोईलिशन के कंस्वेंस को मैं समझ सकती कोईलिशन के कंस्वेंस होते हैं मजबूरिया होती हैं कुछ चीजों को बरतरफ रखना पड़ता है कुछ चीजों में सांजेदारी करनी पड़ती है अध्यक जी इसमें लिखा है इंशूरेंस सेक्टर निजी करन उसका कर दिया जाएगा और खौरन कंपनी तक के लिए खोल दिया जाएगा मैं तो हैरान हुई कुछ एक साल पहले की बात मुझे जस्की तस्यात थी कहां गए चत्रान निश्य अध्यक जी आपके माध्यम से बताना चाहती हूँ मैं राजी सभा में याचिका समीती की अध्यक्षा थी कमेटी और पेटिशन की चेर परसन थी हमारी समीती के सामने एक याचिका डायर की गए एक पेटिशन प्रस्तुत की गए जिसमें ये निखा गया था कि ल.I.C. G.I.C. इंशोरंस सेक्टर को जो प्राइविटाइज करने की एक सिफारिश मलहोत्रा कमेटी की तरफ से आई है वो नादू नतीजा ये थी वो पेटिशन और मैं आपको चौका दू ये बात कहकर वो पेटिशन किसी और में काउंटर साइन नहीं की थी एक MP को प्रस्तुत करनी पड़ती है ये संयोंग है के चत्वरानन मिश्र राजी सभा से मेरे साथ लोग सभा में आये हैं दो चार द प्रस्तुत जी मुझे कहा गया था कि अगर ये इंप्लिमंट कर दी गई रिपोर्ट तो इस प्रटिशन इंट्रेक्शन हो जाएगी इसलिए कम से कम इंपरिम्ट को दी जाए कि ये इंप्लिमेंट नहीं है पेटिशन कमेटी के अध्यक्षा के माते मैंने सरकार को डिरेक्शन दी जी कि जब तक इस कमेटी की रिपोर्ट में आ जाए हम बहुत जल्दी इस कमेटी की रिपोर्ट देंगे तब तक मलगुतरा कमेटी की सिफारिशन लादू नकी जाएगी और इस याचिका समिती में इस याचिका समिती में इस याचिका पर रिपोर्ट देने से पहले सारी पुलिटिकल काईटिस के लोगों को बुला रहे हैं सारे राजवातिक दल के प्रतंद यहाए थे इसमें क्या बात जाए हैं अध्यक जी पेमी और घका कि इस युईटिट फ्रेंस का जनता देल जिन इसमें क्या है अध्यक जी इसी को उन्हूंने बता हुथ प्रतिवेबल से कर रहे हैं वट नहीं बंत्री तवज्चा नहीं यह तू आजादी है यह कोड कर सकते हैं क्या बढ़े मिनिस्टर जी आपको रूंन बताईये नहीं दो नहीं कोड कर सकते मैं इसकों करोब ऑना तेना चाहूंगे मेरी पार्टी का मस्तिका फार्टी निया फ़लिय। के लिए मत खो वो लेकिन आपकी पारिटी का प्लिसी पड़के बता रही हूं कि सत्ता की दौर में मद्भूश होकर आदमी इतनी उलत वाजी भी खा सकता है कि 50 साल तक जिन्मीतियों को लेकर आपने राजनित के हैं आज वो राजनिति टोटल की टोटल एपसलूट की एपसलूट आप छोड़ देंगे सिर्फ इसलिए कि सत्ता लौलता की दौर में या एंटी पीजे प्लिस्तांस के अंदर आपको कॉंग्रेस के साथ बैचना है आपको जनिता दिल के साथ बैचना है इसलिए मैं आपसे का रही हूं अध्यक जी यहां सदन में यह छोड़ सकते हैं लेकिन बाद जब अपने अपने छेत्रों में जाएंगे इनका कार्करता इने छोड़ने नहीं देगा और यह अंधियरोग इस सरकार को गिराने का कारान बनेंगे रहं भिलास पास्मां कहते शरत याद होगी कहते नहीं यह सरकार तो चलेगी नर्सिंग आउज ने आज कह दिया चलेगी अरे भाई नर्सिंग राव तो महांसादे बैचे हैं बुलिका निभा रहे है यह और यह यह शरत पावार की भूलिका नहीं निभारे, यह ललिता पावार की भूलिका निभारे, मैं भाई शरत यहादर से लिए ललिता पावार, वोटी आ लिक्सिन निभारे, यह पिटी जा एक्सपीरियेंस अब उठी माई को भी है, आज नब उतों देखा चुबते ही, इसलिए भाई शर्व यादर से कहना चाहूंगी, कि यह प्रयोग नहीं है, मैं भाई शर्व यादर से केव इतना कह रही थी, यह प्रयोग नहीं है, यह प्रयोग आपके गुरु राज नारा जी पहले कड़ चुके ही, 20 दिन के अंदर कॉंगरेस ने समर्ख़न बापस लिया था और मेरे आजानी नेता चंध शेकर जी बैचे चार्थ महीने के अंदर इनसे समर्खन बापस लिया था आपके स्थारार पर जिश्वास कर रहा है क्शिशनार आपके इसमसका कोई आचार भेना चाहिए मैं इसली को भुछ ने सीखा और म homem मैं वाङँ इस थी वाइदव वह तो मैं मैं महाँ को फ्रियस की वाइदे स्थोस में, मैं तो भाई शक Lorenco ya organs सही पूछ निए हैहाँ मैंमे इस समाजवाती हुँ का इत्रहtal एका हर धक दो है कि दो रेडी मेड उक्तियां सरकार बनाने और सरकार गिराने के लिए हरसमें मौजूद हैं पहली वक्तर लोहिया ने कहा था कॉंग्रेस को हराने के लिए शेटान से भी हाथ मिलाना चाहिए और दूसरी कहे थे दाप्तर साहब सुधरो या तूटो तो अट्यक जी अब तो हाजका तो फ्रेम में रखकर शेटान से हत्म दाने के वठालत करना है शरद जी अगर मेरे दिन की बात हो जब होगा सुधरो या तूटो और हो भी क्यों नहीं शरद या दो बहुत सही बात है पेशट लात वाले मुपी मंबल में और तीरे लात वाले बंबल में तो क्यों महीं बोलेंगे मिस्चित दोर पर चुम्धिनों की बात हो जब यह होगा सुधरो या तूटो इसलिए वा एक बात कहितर अपनी बात समात करना चाहूंगे अद्यक महुदर यह जो यह जो कहा जा रहा है कि सचार पांच सार चलेगी पांच सार चलेगी नहीं अजब जी इस प्लिटिकल और केस्टा विल डिस्पर्स इड़न बिफर शोर बिइंस